सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी की ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। बच्चों, आज हम आपकी हिंदी व्याकरण में चित्र वर्णन के बारे में जानेंगे कि चित्र वर्णन क्या होता है। बच्चों, जब हम किसी चित्र को देखकर उसमें छिपे हुए विचारों को अपने शब्दों में लिखते हैं तो वह चित्र वर्णन कहलाता है। अब चित्र वर्णन करते समय क्या बातें जो हमें ध्यान रखनी चाहिए उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले चित्र वर्णन करने से पूर्व चित्र को ध्यानपूर्वक देखना है। सबसे पहले आपने जो भी चित्र आपको दिया जा रहा है उसको ध्यान से देखिए। दूसरा, चित्र के मूल भावों को समझने का प्रयास करना चाहिए कि चित्र का मूल भाव क्या है, चित्र क्या बताना चाह रहा है, उसके बारे में ही आपको वर्णन करना होता है। तीसरा, वाक्य रचना वर्तमान काल में ही करनी चाहिए। कभी भी चित्र वर्णन भूतकाल या भविष्यकाल में नहीं करना चाहिए। अगला है, वाक्यों में क्रमबद्धता होनी चाहिए, एक सीक्वेंस होना चाहिए, क्रमबद्धता, ठीक है, उसका क्रम होना चाहिए। अगला, चित्र जब आप वर्णन करते हैं तो उसकी भाषा बहुत सरल और स्पष्ट होनी चाहिए। आखिरी है बच्चों, जब भी आप चित्र वर्णन करें तो आपका जो भी भाषा है वह संक्षेप हो, बहुत लंबा चौड़ा चित्र वर्णन नहीं करना होता। यह देखिए बच्चों, एक चित्र है। अब इस चित्र का मूल भाव आपको समझ आ गया होगा कि यह एक पार्क का चित्र है, ठीक है। तो समय कौन सा है, पीछे आपको सूरज नजर आ रहा है, पेड़ हैं, फूल हैं, पक्षी हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, कोई बेंच पर बैठा हुआ है, कोई योग कर रहा है। पीछे कितने सुंदर सुंदर आपको बादल नज़र आ रहे हैं, नीले नीले आसमान नज़र आ रहा है और आपको सूरज नज़र आ रहा है, रंग बिरंगे फूल नज़र आ रहे हैं और पूरा पार्क हरा भरा है। कितना मनोरम दृश्य है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपने क्या करना है, चित्र का वर्णन करना है। सबसे पहला लिखना होता है कि यह चित्र है किसका, तो यह सुबह के समय का है या शाम के समय का है। तो सूरज।